दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel access academy पर। आज के इस वीडियो में 12460 शिक्षक भर्ती में चयनितों के स्कूल आवंटन को लेकर के महत्वपूर्ण अपडेट डिस्कस करेंगे। आप सभी से निवेदन है वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर कर दें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो और बात करते हैं 12460 शिक्षक भर्ती के स्कूल आवंटन से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण खबरों पर। साथियों दो महीने का समय बीत चुका है स्कूल आवंटन का इंतजार करते हुए। सभी चयनित भाई बहनों के हाथ में नियुक्ति पत्र है, लेकिन उनका जो बेरोजगारी का दंश है वो अभी समाप्त नहीं हुआ है और लगातार शारीरिक, मानसिक और आर्थिक उत्पीड़न का सामना कर रहे हैं। लेकिन विभाग की तरफ से अभी स्कूल आवंटन को लेकर के कोई ऑफिशियल जो है शासनादेश या विज्ञप्ति जारी नहीं की गई है। सोशल मीडिया पर लगातार नई डेटें आती रहती हैं कि इस डेट में स्कूल आवंटन होगा, उस डेट में स्कूल आवंटन होगा। जब वो डेट आती है तो उसका रिजल्ट क्या होता है, शून्य होता है और केवल और केवल एक छलावा मात्र ही होता है। इस तरीके की चीजें कब तक चलती रहेंगी, क्योंकि इन चीजों को लेकर के विभाग की तरफ से बिल्कुल क्लेरिफाई किया जाना चाहिए। स्कूल आवंटन को लेकर के अगर आपकी कोई मंशा है और जल्द स्कूल आवंटन करना चाहते हैं तो उसके बारे में भी ऑफिशियल जानकारी रिलीज करें विभाग की तरफ से। अगर आपको स्कूल आवंटन में किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत है तो उसको लेकर के भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करें, जिससे चयनित कम से कम मानसिक प्रताड़ना से तो मुक्ति पाए ही और आर्थिक प्रताड़ना का जो सामना कर रहे हैं अपने जीवन यापन के लिए, उसके लिए भी कोई ना कोई काम धंधे में लग करके अपने जीवन का यापन कर सकें जब तक स्कूल आवंटन नहीं होता है। अब आप सभी लोग जानते हैं कि अर्पित श्रीवास्तव की तरफ से लगातार कमिटमेंट किया जा रहा है कि 5 मार्च से पहले स्कूल आवंटन हो जाएगा। अब उस खबर में कितनी सच्चाई है ये स्वयं अर्पित श्रीवास्तव जानते हैं, बाकी अन्य इसमें तीसरा कोई भी व्यक्ति नहीं जानता है। वहीं आप सभी को बता दें, कुछ साथियों की तरफ से सोशल मीडिया पे कहा जा रहा है कि आज स्कूल आवंटन को लेकर के आदेश जारी हो सकता है। अगर आज आदेश नहीं जारी होगा तो फिर एक लंबा इंतजार करना पड़ेगा चयनितों को स्कूल आवंटन के लिए। इन सभी खबरों को जानने से पहले आप सभी साथियों को बता दें, स्कूल आवंटन को लेकर के हम सभी की तरफ से जो प्रयास किया जा रहा है वो कहीं ना कहीं आधे अधूरे मन से प्रयास किया जा रहा है, जहां पर सभी चयनित जो भाई बहन है उनमें सामंजस्य, एकता और समन्वय की कमी जो साफ झलक रही है वो कहीं ना कहीं आपके स्कूल आवंटन के मार्ग में एक बाधा के रूप में ही निकलकर सामने आ रही है। तो सबसे पहले हम सभी जितने भी चयनित हैं इनको संगठित होना होगा, एक बड़े मंच पर आकर के एक बड़े स्तर पर प्रयास करना होगा, आपसी मतभेदों को भुला करके कोर्ट की पैरवी को एक से दो दिन के लिए भुला करके सभी बड़े नेता अगर एक मंच पर आकर के प्रयास करें तो स्कूल आवंटन की दिशा में बड़ा कदम विभाग की तरफ से जल्द से जल्द लिया जा सकता है। तो देख लेते हैं सबसे पहले हम सभी चयनितों को किस तरीके से कार्रवाई करनी है, उसके बाद आज स्कूल आवंटन की जो खबर है उसके बारे में भी जानेंगे। दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं सोशल मीडिया पर सूर्य प्रकाश भाई की तरफ से पोस्ट शेयर की गई। वास्तव में पोस्ट में बहुत ही दम है। देख सकते हैं साथियों, आप सबके पैरवी करता है जिनके नाम मैंने नीचे लिखे हैं, इन लोगों को कोर्ट की बात बाद में करनी चाहिए, पहले लखनऊ में बुलाकर एक बड़े सत्र पर निवेदन करने का कार्यक्रम रखना चाहिए। धरना प्रदर्शन दोस्तों नहीं करना है, निवेदन के रूप में प्रयास करना है। अर्पित श्रीवास्तव, अंकित वर्मा, राजू और अंकित राजपूत, ब्रजेश यादव, सत्यप्रकाश मधुकर, मोहित द्विवेदी, अनूप सिंह, अन्य जितने भी साथी हैं और बाकी जितने भी एक्टिव लोग हैं 12,460 में, सबको एक मंच पर आकर एक बड़ा जनसमूह लाना होगा और हर एक को अपनी जिम्मेदारी समझकर 200 या 400 लोगों की जिम्मेदारी लेनी होगी बुलाने के लिए और एक रणनीति बनानी होगी जिसके तहत लखनऊ में काम किया जाए। जो भी साथी आने को तैयार हैं उनको एक ग्रुप में जोड़कर अलग से रणनीति बनानी होगी। तो इस तरीके से अगर प्रयास किया जाए तो वास्तव में इसका बेहतरीन परिणाम और रिजल्ट निकलकर सामने आ सकता है। हालांकि अनूप सिंह भाई की तरफ से ऐसे प्रयास लगातार किए जाते रहे, लेकिन चयनितों की तरफ से उन्हें फुल सपोर्ट नहीं मिला है। जब भी उन्होंने लोगों को लखनऊ बुलाया है तो 10-5 लोग मात्र पहुंचे हैं लखनऊ अपने निवेदन कार्यक्रम को लेकर के। लेकिन इस तरीके से अगर प्रयास किया जाए सभी चयनित और अगुवाकारों की तरफ से तो मामला जल्द से जल्द सॉर्ट आउट हो सकता है। वहीं अब बात कर लेंगे स्कूल आवंटन को लेकर के आज आदेश होगा जारी, इस खबर में कितनी है सच्चाई। दोस्तों हमने पहले भी आप सभी को सोशल मीडिया पर और यूट्यूब चैनल के माध्यम से ये जानकारी डिस्कस की थी कि 1 मार्च स्कूल आवंटन को लेकर के जो खबरें सोशल मीडिया पर निकलकर सामने आ रही हैं उसका अप्रूवमेंट ना तो SCERT की तरफ से अभी तक किया गया है और ना ही जो है आपका अपना यूट्यूब चैनल Access Academy जो ऑफिशियल पार्टनर है studywithdssirji का, उसकी तरफ से भी अप्रूवमेंट किया जाता है। और अगर आज आ जाता है स्कूल आवंटन को लेकर के ऑफिशियल आदेश तो ये हम सभी लोगों के लिए सबसे बेहतर खबर होगी। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं साथियों, आज अंतिम तारीख है हमारी तरफ से विद्यालय आवंटन का लेटर जारी होने की। अगर आज लेटर जारी नहीं होता है तो सब लोगों को सोमवार को लखनऊ पहुंचना होगा, नहीं तो सब बर्बाद होने वाला है। सब मतलब एक एक अभ्यर्थी को साथियों, अगर 11 मार्च को भी देख रही है सरकार तो उसको भी पैरवी करवाने के लिए दबाव बनाना पड़ेगा। आप लोगों को अब सोचना होगा, अगर अब नहीं सोचे तो सब खत्म हो जाएगा। जो इतना लंबा इंतजार किया है 6 साल का, उसके बाद आप लोगों को नियुक्ति पत्र मिला है। साथियों कोर्ट से हमारे आवंटन पर कोई रोक नहीं, फिर भी सरकार नहीं कर रही है, तो कहीं ना कहीं सरकार की मंशा खराब चल रही है। अब सभी साथियों को निकलना पड़ेगा। अगर सोमवार को संख्या 5000 हो जाएगी तो याद रखना बुधवार तक आपका आदेश आ जाएगा, नहीं तो आप खुद दिमाग लगा लो, चुनाव का समय है, नियुक्ति पत्र हाथ में है, आराम से बस सभी लोग वहाँ अपनी बात रखें, आराम से कोई धरना नहीं करना है। और जो लोग केवल ये कोर्ट का सोच रहे हैं उनको बताना चाहता हूं कि हाई कोर्ट डबल बेंच में हम लोग कोर्ट गए थे, क्या उखाड़ लिया वहां सरकार, इसलिए सरकार को 11 मार्च तक देखना होगा क्या कर रही। इसके बाद केवल एक विकल्प बचेगा, कोर्ट से पैरवी, वो उसके बाद करेंगे। अगर उससे पहले कोर्ट गए तो सरकार भाग जाएगी और जज केवल सरकार का इंतजार करता रहेगा। इसलिए भारी संख्या बल के साथ लखनऊ में आना होगा, अगर नहीं आए तो सब खत्म हो जाएगा। और अगर कोर्ट के सहारे रहे तो केवल और केवल कोर्ट कोर्ट खेलते रहेंगे लंबे समय तक के लिए, और जो कि अचयनितों का पूरी मंशा है और उनका प्रयास यही है कि किसी भी तरीके से चयनितों को स्कूल आवंटन ना होने पाए। तो दोस्तों, जिस तरीके से ये पोस्ट कही जा रही कि अगर आज जो है स्कूल आवंटन को लेकर के आदेश नहीं जारी किया जाता है विभाग की तरफ से, तो सोमवार को सभी चयनित लखनऊ पहुंचे और वहां पर एक बड़े सत्र पर निवेदन कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। हालांकि बहुत साथी चयनित जो हमारे भाई बहन हैं वो इस पोस्ट से सहमत भी नजर आ रहे हैं और लखनऊ जाकर के स्कूल आवंटन के लिए किए जाने वाले निवेदन कार्यक्रम में सक्रिय भागीदारी निभाने के लिए तैयार भी नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों, आज चांसेस बहुत कम है स्कूल आवंटन के आदेश आने के, लेकिन अगर आते हैं तो ये बहुत ही बेहतरीन खबर होगी आप सभी चयनितों के लिए। अब बात कर लेते हैं एक और महत्वपूर्ण अपडेट जो 12,460 शिक्षक भर्ती से ही जुड़ी हुई है। दोस्तों, इसी बीच आप सभी को बता दें, सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से एक खबर वायरल हो रही है कि 5 मार्च पर SCERT की मीटिंग है, वहां से चयनितों को बड़ी उम्मीदें हैं और कहा जा रहा है कि 5 मार्च की जो स्कूल आवंटन की खबर है उसको लेकर के 5 मार्च की जो SCERT मीटिंग है उसमें फैसला लिया जा सकता है। तो सभी चयनित साथियों को अवगत कराना चाहेंगे और इस मीटिंग के बारे में इंपॉर्टेंट जानकारी देना चाहेंगे। तो आप सभी साथियों को बता दें, सबसे पहले आप सभी लोग ये श्योर हो जाइए कि जो 5 मार्च की SCERT मीटिंग है ये आपके स्कूल आवंटन को लेकर के मीटिंग नहीं, ये बिल्कुल क्लियर कट बताए दे रहे हैं अभी से। फिलहाल मीटिंग से जुड़ी हुई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स को देखने के बाद खुद क्लियर हो जाएगी सारी चीजें। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय से यह लेटर जारी किया गया है। प्रेषक हैं महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश और ये सभी को प्रेषित किया गया है लेटर। और इसका जो विषय है उस पर नजर डालेंगे तो विषय है कोर्ट केस प्रकरणों की समीक्षा है। तो दिनांक 5 मार्च 2024 को SCERT के सभागार में बैठक आहूत करने के संबंध में ये लेटर जारी किया गया। महोदय, आप, आप अवगत हैं कि शासनादेश पत्र संख्या तीन सौ बाईस स्लैश अड़सठ डैश अनुभाग प्रकोष्ठ बेसिक शिक्षा 2023 दिनांक 15 सितंबर 2023 के द्वारा माननीय उच्च न्यायालय माननीय उच्च न्यायालय में चल रहे माननीय उच्चतम न्यायालय एवं माननीय उच्च न्यायालय में चल रहे वादों या अवमानना वादों की ऑनलाइन मॉनिटरिंग हेतु जो साइट दी गई पोर्टल पर प्रारंभ किया गया, जिसका लॉगिन जनपद में कोर्ट केस देख रहे अधिकारियों को उपलब्ध करा दिया गया है। इस पोर्टल पर अवमानना वादों के अतिरिक्त नए वादों का भी पंजीकरण तथा मॉनिटरिंग की जाती है। उक्त के संबंध में पोर्टल पर पंजीकृत कोर्ट केस प्रकरणों की समीक्षा है। दिनांक पाँच मार्च 2024 को प्रातः दस बजे से राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ के सभागार में बैठक आहूत की गई है, जिसमें आपके कार्यालय में कोर्ट केस का कार्य देख रहे संबंधित नोडल अधिकारी द्वारा निदेशालय या कार्यालय या जनपद की समस्त सूचनाओं सहित लैपटॉप के साथ प्रतिभाग किया जाएगा। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि नोडल अधिकारियों की बैठक में ससमय उपस्थित होने हेतु अपने स्तर से निर्देशित करने का कष्ट करें। ये डीजी जो इस समय हमारी कंचन वर्मा मैम है, उनकी तरफ से ऑफिशियल लेटर जारी किया गया। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी को बता दें, ये चीज बिल्कुल क्लियर है कि स्कूल आवंटन को लेकर के ये मीटिंग नहीं है। बाकी जो उच्चतम न्यायालय है और उच्च न्यायालय है, उनमें जो कोर्ट केसेस चल रहे हैं शिक्षा विभाग से संबंधित, उनसे संबंधित ये मीटिंग रखी गई है और उनकी समीक्षा के लिए। हाँ, इसमें एक पॉइंट आप सभी लोगों के लिए यूजफुल हो सकता है कि आपकी जो 11 मार्च सुप्रीम कोर्ट सुनवाई लगी है मामले की, उस पर जरूर डिस्कस किया जाएगा और वहां से सरकार किस तरीके से आगे बढ़ने जा रही है वो चीजें जरूर क्लियर होंगी। बाकी आपके स्कूल आवंटन को लेकर के ये मीटिंग नहीं रखी गई है, ये कोर्ट में संबंधित जो भी वाद हैं उनकी समीक्षा के लिए रखी गई, ये चीज आप लोग समझ लीजिए। तो इस मीटिंग को लेकर के स्कूल आवंटन का भ्रम ना पालें। यहाँ से केवल कोर्ट केसेस की पैरवी और उनमें क्या प्रोग्रेस हुआ है और किस तरीके से आगे बढ़ा जाए, इन सभी चीजों को लेकर के समीक्षा के लिए रखी गई, बाकी और कुछ नहीं। तो ये मीटिंग हो चुकी है, ए, हो चुकी नहीं, फिक्स हो चुकी है पांच मार्च के लिए, और इसमें जिन चीजों को डिस्कस किया जाना है वो भी हमने आपको बता दिया। अब बात कर लेते हैं आरपी श्रीवास्तव की तरफ से पांच मार्च से पहले स्कूल आवंटन के कमिटमेंट को लेकर के क्या वास्तव में खबर निकलकर सामने आ रही है। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, आरपी श्रीवास्तव की तरफ से बड़ा कमिटमेंट किया जा रहा है कि पांच मार्च से पहले स्कूल आवंटन हो जाएगा, लेकिन उस डेट पर भी स्कूल आवंटन को लेकर के संशय जो है वो कहीं ना कहीं मंडराने लगा है। अभी तक कोई ऑफिशियल जानकारी इसके बारे में निकलकर सामने नहीं आई है कि पांच मार्च को स्कूल आवंटन हो जाएगा। हालांकि आरपी श्रीवास्तव की तरफ से लगातार एक कमिटमेंट किया जा रहा है। देर शाम उनकी तरफ से एक नई पोस्ट शेयर की गई, हालांकि उसे हम डिस्कस नहीं करना चाहेंगे। अच्छा, पांच मार्च स्कूल आवंटन पर संशय क्यों बरकरार है, अब इसको लेकर के एक बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही कि कल को साथियों की तरफ से सचिव सर से मुलाकात की गई और सचिव सर की तरफ से पांच मार्च स्कूल आवंटन की खबर को अप्रूव नहीं किया गया है। तो दोस्तों अगर सचिव सर की तरफ से पांच मार्च स्कूल आवंटन की खबर को अप्रूव नहीं किया गया है तो अर्पित श्रीवास्तव किस बिहाफ पर स्कूल आवंटन की बात कह रहे हैं पांच मार्च से पहले, ये भी एक महत्वपूर्ण पॉइंट होगा और इस पे अर्पित श्रीवास्तव को क्लेरिफाई करना पड़ेगा अपनी खबर को लेकर के, क्योंकि स्कूल आवंटन का सम जो कंप्लीट प्रोसेस है वो सचिव सर को ही देखना है। और अगर सचिव सर स्कूल आवंटन पांच मार्च की खबर को अप्रूव नहीं कर रहे हैं तो इसमें एक कहीं ना कहीं एक बड़ा खेला होने की उम्मीद भी नजर आने लगी है।
क्या है सचिव से मुलाकात की अपडेट स्कूल आवंटन की पांच मार्च की डेट को लेकर के, उस पर भी नजर डाल लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी लोग देख सकते हैं, ये सूर्य प्रकाश की तरफ से पोस्ट शेयर की गई है जिसको हम आप सभी के साथ डिस्कस कर रहे हैं। साथियों, कोई भी पांच मार्च के चक्कर में ना रहे, क्योंकि क्यों नहीं रहे ये सबसे बड़ी बात है, क्योंकि मनु रावत जी और रामपुर के कुछ साथी कल लखनऊ गए थे, सचिव सर से मिलने गए थे, तो उनका साफ कहना है आवंटन को हम लोग बिना कोर्ट के निर्देश के नहीं कर पाएंगे। अब ग्यारह मार्च के बाद ही कुछ होगा, वो भी अगर सरकारी वकील गया, ये सर का कहना है। अब आप लोग खुद सोच लो क्या करना है, क्यों कि कल ये तो साफ हो गया कि अब ये भर्ती केवल और केवल ग्यारह मार्च की सुनवाई के बाद होगी। अर्पित जी, आप मेरी इन बातों को जरा ध्यान देना, इसमें भी कहा गया है जो भी पांच मार्च बोल रहे हैं या तो वह सरकार के व्यक्ति हैं या जो भी नेता लोग या कोई भी व्यक्ति आपको पांच मार्च तक रोक रहा है, इसकी भावना कुछ और है, क्योंकि पांच मार्च के बाद केवल एक दिन बचेगा, उसके बाद कोर्ट की तारीख ग्यारह मार्च तक छुट्टियां हैं, तब हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। और याद रखना, आप सब लोग अगर नहीं आए तो पांच मार्च के बाद खाता जारी होंगे और फिर से इसी भर्ती में लूटपाट शुरू होगी और चंदा कमाने के चक्कर में ये भर्ती फिर से पंचवर्षीय योजना में चली जाएगी। इसलिए आप सब लोग खुद की जिम्मेदारी समझते हुए लखनऊ निकल लो, आपका आदेशी आदेश हो जाएगा आवंटन का, और सोमवार को सभी चयनितों को आना है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मेंशन किए गए। आपका आवंटन ग्यारह मार्च से पहले नहीं होगा, ये सूर्य प्रकाश की तरफ से कमिटमेंट की जा रही है। आपका आवंटन ग्यारह मार्च के बाद भी नहीं हो पाएगा अगर आप लोगों ने सरकार पर दबाव बनाकर सरकारी वकील को नहीं भिजवाया, क्योंकि सचिव सर का साफ कहना है कि हम डॉक्यूमेंट्स तैयार करके दे सकते हैं, सरकारी वकील को नहीं भेज सकते, इसलिए हम नहीं कह सकते कि ग्यारह मार्च को सरकार अपना पक्ष रखेगी या नहीं रखेगी। तो दोस्तों यहाँ पे बात होती है, आ जाओ पांच हजार लोग, आपका आदेश हो जाएगा। आचार संहिता के बाद जुलाई तक इंतजार करना और उसके बाद पांच साल तक और इंतजार करना पड़ सकता है। तो कुल मिलाकर के आप सभी साथियों को बता दें, इन सारी चीजों को डिस्कस करने का सिर्फ एक ही मकसद है कि सोशल मीडिया पर बहुत सारी कॉन्ट्रास्ट चीजें जो है वो चल रही हैं। कोई पांच मार्च से पहले स्कूल आवंटन करा रहा है, कोई पांच मार्च से पहले क्या और बाद में स्कूल आवंटन पर संशय बरकरार रखे हुए है, सस्पेंस जारी है और इन सभी समस्याओं का समाधान है विभाग की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट या विज्ञप्ति आ जाए, सारे चीजें अपने आप स्वतः समाप्त हो जाएंगी। फिलहाल आप सभी साथियों को बता दें, परेशान ना हो, इंतजार करें, धैर्य बनाए रखें, अपने स्तर से जो आप सभी लोग प्रयास कर सकते हैं वो करते रहें और चीजें सोशल मीडिया पे ऐसे ही चलती रहेंगी। आप सभी लोग धैर्य बनाए रखें और प्रयास करते रहें, रिजल्ट आपके सामने बहुत जल्द होगा। अब सचिव सर की तरफ से क्या ऑफिशियल जानकारी है इसको लेकर के कोई भी नहीं जानता है। ये जो कुछ लोग हैं इन जो मिलते हैं या नहीं मिलते हैं ये वो स्वयं जाने और उनकी तरफ से जो जानकारी शेयर की जाती है वही आप सभी लोग मानते हैं। इसके लिए ये एक प्रयास करें कि सभी लोग घरों से निकले और पहुंचे, बड़े स्तर पर प्रयास करें। जो चीजें होंगी वो सबके सामने निकल कर आएंगी और वो चीजें आप सभी लोग सही मान सकते हैं। तो कुल मिलाकर के आप सभी को बता दें, अभी तक जो खबर निकलकर सामने आ रही थी कि सरकार स्कूल आवंटन को लेकर के तैयार बैठी है और कोर्ट में बेहतर पैरवी के साथ जा रही। अब कल जो ये मुलाकात हुई है, अब ये हुई है या नहीं हुई ये मिलने वाले ही लोग जाने। और उसमें कहा जा रहा है कि सरकार पता नहीं जाएगी कि नहीं जाएगी। दोस्तों, सरकार सुप्रीम कोर्ट 11 मार्च सुनवाई के लिए जरूर जाएगी, इस पर विश्वास बनाए रखें, क्योंकि सरकार को एफिडेविट लगाना है और एक सुनवाई आप सभी लोग जानते हैं आगे पोस्टपोन हो चुकी है। तो अब फाइनल जब सुनवाई फिक्स है उसमें सरकार को जाना ही पड़ेगा अपना पक्ष रखने के लिए। तो कुल मिलाकर के कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां जो निकलकर सामने आ रही थी उनसे जुड़े हुए डाउट हमने दूर करने का प्रयास किया। देखते हैं अर्पित श्रीवास्तव की बातों में कितनी सच्चाई है। पांच मार्च से पहले स्कूल आवंटन कराने में वो सफल होते हैं या केवल एक नया सिगुफा था हम सभी को डिस्टर्ब करने का। तो जो भी अपडेट आगे होगी वो आप सभी को चैनल के माध्यम से शेयर करेंगे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।